Jhabua के TI पर रेप के आरोप की इनसाइड स्टोरी। महिला बोली, तीन साल तक लिव-इन में थे, TI ने कहा कि वो ब्लैकमेलर। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। राजधानी भोपाल के Ayodhya Nagar थाने में सत्रह जनवरी को Jhabua में पदस्थ TI Rajkumar Kunsaria की शिकायत पर एक महिला के खिलाफ Blackmailing का मामला दर्ज हुआ है। TI ने शिकायत में बताया है कि महिला ने उन्हें ब्लैकमेल करके तीन लाख रुपए ऐंठे हैं। इस शिकायत के बाद आरोपी महिला ने कोर्ट में अग्रिम जमानत ले ली है। दैनिक भास्कर ने इस पूरे मामले की पड़ताल कर समझने की कोशिश की है कि आखिर एक महिला ने TI को कैसे और क्यों ब्लैकमेल किया। इस सिलसिले में भास्कर की टीम महिला से मिली तो उसने कहा कि TI ने उसे खुद ये पैसे दिए हैं। उसने ये भी कहा था कि वह खुद TI के खिलाफ पिछले सवा साल से रेप का मामला दर्ज करवाने के लिए अधिकारियों के दफ्तर के चक्कर लगा रही है, लेकिन उसके सुनवाई नहीं हो रही है। उसने ये भी बताया है कि TI और वह दो साल से लिव-इन रिलेशनशिप में थे। महिला के आरोपों पर TI Rajkumar Kunsaria का कहना है कि वह इस मामले में कुछ नहीं कहना चाहते, जो भी होगा वह कोर्ट में देख लेंगे। बोली, बचपन से एक दूसरे को जानते हैं, उन्नीस साल बाद अचानक मिले। महिला ने बताया कि वो राजकुमार बचपन से एक दूसरे को जानते हैं। सेमर में उनका और राजकुमार का घर आमने सामने था। तब वो दस या ग्यारह साल की थी। इसके बाद वो और उनका परिवार भोपाल शिफ्ट हो गया। यहाँ परिवार की तंगी के कारण उन्हें पढ़ाई छोड़नी पड़ी। उसके बाद उन्होंने घरों में खाना पकाने का काम शुरू किया। इसी बीच साल दो हज़ार अठारह में Ayodhya Nagar में वीरा दा ढाबा में उन्हें मैनेजर की नौकरी मिल गई। ढाबा मालिक के पास अक्सर समय की कमी रहती थी, इसीलिए उन्होंने पिचहत्तर हजार महीने किराए पर ढाबा महिला को ही दे दिया। आरोपी महिला का कहना है कि पुलिस वाले अक्सर खाना खाने के लिए ढाबे पर आते थे। साल दो हज़ार उन्नीस में ऐसे ही एक रात कुछ पुलिस वालों के साथ राजकुमार ढाबे पर दाल बाटी खाने पहुंचे थे। मैं उन्हें तब पहचान नहीं पाई थी। अगले दिन वो अकेले आए और मुझे एक कोने पर बुलाया और बचपन की बातें याद दिलाई। हम दोनों अठारह से उन्नीस साल बाद मिले। इस मुलाकात के बाद वो अक्सर ढाबे पर मुझसे मिलने के लिए आने लगे थे। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.